शनिवार को चुनाव आयोग ने उत्तर प्रदीश में चुनाव की तारीखों का एलान कर दिया साथ फेज में होने वाले इन चुनाव को लेकर सारे सियासी दल पूरी तरह से सक्रिये है हरनेता अपने आपको जनता का सेवक और अपनी पार्टी को जनहितैशी बताने में जुटा है सत्तापक्ष के मुखिया योगी आदित्यनाथ भी अपने काम को सर्वो परी बताते हुए कह रहे है कि हिंदू विरोधी तत्व योगी मोदी को कभी नहीं स्विकार करेंगे मैं अपनी गर्दन काट करके तस्तरी में उनके सामने प्रस्तुत कर दूँ फिर भी नहीं सियम योगी आदित्यनाथ ने कहा हम लोग जब 2017 में सरकार में आये थे तो हमने एक चीज उस दिन तै कर ली थी कि हमारी सरकार प्रधान मंत्री मोदी के सबका साथ सबका विकास के मंत्र को अंगीकार करते हुए काम करेगी हमने विकास योजनाओ का लाब सब को दिया है विकास सबका किया है लेकिन तुष्टी करण किसी का नहीं किया प्रश्ट्रवाद हम सब का संसकार है अपने इस राश्ट्रवाद के मुद्दे से हम लोग कभी भी विचलित नहीं होंगे दूसरा कोई भारत विरोधी तत्व और हिंदू विरोधी तत्व मोदी जी और योगी को कैसे सुईकार कर लेगा वहाँ हमें कभी भी सुईकार नहीं करेगा मैं अपनी गर्दन काट करके तश्तरी में उनके सामने प्रस्तुत कर दूँ तो भी वो मुझे कोसेंगे ही ऐसे तत्वों की हम परवाह नहीं करते है मुख्यमंत्री योगी आदितिनाथ बोले मेरी प्रतिबद्धता प्रदेश की 25 करोण जनता है बिना भेदभाव के मुझे उनके लिए कानून का शाशन इस्थापित करना है और हम लोग उन लक्षियों की ओर बढ़ रहे है मैं विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि जो गलत फैमी के शिकार है वे ही अपने आकडे प्रदेश में थोपने का प्रयास कर रहे है सीम ने विदहन सभा चुनाओ का जिक्र करते हुए कहा साल भर में जो विद्यार्थी मेहनत नहीं करता उसकी समझ में चीजे इसपश्ट नहीं होती है उसे ज्यादा घबराहट होती है मुझे लगता है कि मैं उन विद्यार्थीयों में से हूँ जिसने पूरी तन मैता के साथ पार्टी के विजन को पार्टी के लोग कल्यान संकल्प पत्र को जमीनी धरातल पर उतारने का काम किया है